दोस्तों नमस्कार। देश की राजनीति में बार बार सत्ता में होते हुए उतार चढ़ाव हमने बार बार देखे हैं। आखिरकार जिस तरीके से भारतीय जनता पार्टी ने इस 2024 के लोकसभा चुनाव में 400 सीटें जीतने का नारा दिया और उत्तर प्रदेश के किले को फतेह करने के लिए यहाँ पर भारतीय जनता पार्टी के तमाम राजनेताओं ने अपनी जान झोंक दी, लेकिन नतीजे उस अनुमान के बिल्कुल विपरीत नजर आए। उत्तर प्रदेश में भारतीय जनता पार्टी को करारी हार मिलने का मतलब यह था कि पार्टी बहुमत से काफी पीछे छूट गई। जिन 10 सालों के कार्यकाल का गुणगान प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और पूरा भारतीय जनता पार्टी का संगठन करता हुआ नजर आ रहा था, वे कार्यकाल के तमाम कार्य यहां पर कहीं ना कहीं बौना साबित होते हुए नजर आए। लिहाजा भाजपा ने उत्तर प्रदेश का अपना मजबूत किला पिछले 10 सालों की बिना पर जो तैयार किया था, वो मजबूत किला यहां पर ध्वस्त होता हुआ नजर आया। समाजवादी पार्टी ने अपने इतिहास की अप्रत्याशित जीत दर्ज करते हुए उत्तर प्रदेश की राजनीति में एक बार फिर से अपनी मजबूत राजनीतिक मौजूदगी दर्ज करवा दी है। ऐसे में उत्तर प्रदेश में किन बड़े कारणों से भारतीय जनता पार्टी को हार का सामना करना पड़ा और उत्तर प्रदेश में ही भारतीय जनता पार्टी के खिलाफ किस तरीके से उस जमीन का इस्तेमाल करने में यहाँ समाजवादी पार्टी कामयाब हो पाई, पांच ऐसे पहलू हैं जिन पर चर्चा करेंगे इस खास प्रोग्राम में। पश्चिमी यूपी से बात करें तो यहाँ पर जयंत चौधरी, संगीत सोम और संजीव बालियान के बीच जो जुबानी जंग लगातार देखने को मिल रही है, आखिरकार जो साइलेंट ये कहीं ना कहीं अंदर खाने की अंतरकलह दिखाई दे रही थी, क्या ये बड़ा कारण बनी पश्चिमी उत्तर प्रदेश में हार का? इससे आगे बढ़ते हैं तो yogi adityanath की पूर्वांचल में निष्क्रियता के इस चीज का संकेत दे रही है कि पूर्वांचल का किला जो काफी लंबे समय से भारतीय जनता पार्टी मजबूत देखती हुई नजर आ रही थी, क्या अब उस किले में सेंधमारी हो चुकी है? मेनका गांधी को जिस तरीके से उत्तर प्रदेश में सुल्तानपुर लोकसभा सीट से 4000 वोटों के नजदीकी मार्जिन से जो हार का सामना करना पड़ा है, ऐसे में क्या छोटे गांधी परिवार का राजनीतिक भविष्य अब अंधेरे में नजर आ रहा है? इसके साथ साथ बात करें तो अखिलेश यादव और समाजवादी पार्टी का उत्तर प्रदेश में बढ़ता सियासी वर्चस्व क्या भारतीय जनता पार्टी के लिए 2027 के विधानसभा चुनाव में मुश्किलें खड़ी कर देगा? और इसके साथ साथ क्या समाजवादी पार्टी की इस अप्रत्याशित जीत के चलते अब परिवार पूर्णतया से जो एकजुट दिखाई दे रहा है उसकी मजबूती और भी बढ़ती हुई नजर आएगी? सिलसिलेवार तरीके से चर्चा करते हैं, पश्चिमी उत्तर प्रदेश से शुरुआत करते हैं। जयंत चौधरी बड़े चेहरे आरएलडी के यहाँ पर प्रमुख हैं और वर्तमान में केंद्रीय कैबिनेट मंत्री उनको बनाया गया है। आखिरकार भारतीय जनता पार्टी से चुनाव के बिल्कुल नजदीक आने के बाद गठबंधन करते हैं, दो लोकसभा सीटों पर चुनाव लड़ते हैं और दोनों पर जीत हासिल होती है। जयंत चौधरी को राज्यसभा सांसद बना दिया जाता है। इसके साथ साथ मोदी कैबिनेट में फिलहाल उनको कैबिनेट मंत्री का जिम्मा मिल गया है। लेकिन क्या जयंत चौधरी के आने के बाद संजीव बालियान और संगीत सोम के बीच जो लड़ाई है वो और ज्यादा गहरी हो गई है? दरअसल दोनों भारतीय जनता पार्टी के नेताओं ने एक दूसरे पर आरोप लगाते हुए कहा है कि अंतरकलह का शिकार संगठन को यहां पर नुकसान पहुंचाता नजर आया।
ऐसे में पार्टी के आप दोनों कार्यकर्ताओं के खिलाफ या दोनों दिग्गज नेताओं के खिलाफ कोई बड़ी कार्रवाई करती हुई नजर आएगी, जिससे कि आगामी विधानसभा चुनाव में इस अंतरकलह का नुकसान ना देखना पड़े। आगे बढ़ते हैं, उत्तर प्रदेश में पूर्वांचल की बात करें तो yogi adityanath किसी पहचान या फिर उनके सियासी वर्चस्व को लेकर कोई शंकाएं खड़ी नहीं हो सकती हैं। लेकिन ऐन वक्त पर जिस तरीके से raja bhaiya ने आने के बाद वहां पर समाजवादी पार्टी मजबूत नजर आई और raja bhaiya का जो समर्थन था, उनके कार्यकर्ता वहां पर सक्रियता के साथ समाजवादी पार्टी के साथ जुड़ते हुए नजर आए। क्या अखिलेश यादव की नैया को पार लगाने में raja bhaiya ने बड़ा योगदान दिया है, क्योंकि राज्यसभा के चुनाव जनवरी के महीने में हुए थे, उस दौरान अखिलेश यादव raja bhaiya से समर्थन मांगने पहुंचे थे। लिहाजा साफ इनकार करते हुए उन्होंने भारतीय जनता पार्टी के प्रत्याशियों को यहां पर अपना वोट दिया और राज्यसभा में बीजेपी का एक अतिरिक्त सांसद बनाने में अहम भूमिका निभाई। लेकिन अखिलेश यादव के साथ लोकसभा चुनाव में अपनी जुगलबंदी दिखा करके कि राजनीतिक रूप से raja bhaiya ने दोनों निशाने एक ही तीर से साधने का काम किया है। इससे आगे बढ़े तो गांधी परिवार में मेनका गांधी जो कि सुल्तानपुर लोकसभा सीट से चुनाव लड़ रही थी, उनको करारी हार का सामना करना पड़ा और महज 4000 वोटों के अंतर से वो हारती हुई नजर आई। बहुजन समाज पार्टी भी वहां पर सक्रिय रूप से चुनाव लड़ रही थी, लेकिन इस बीच आपको बता दें कि समाजवादी पार्टी के राम उज्जवल निषाद ने उनको हार का यहां पर कहीं ना कहीं एक जो है हार पहना दिया और जिस तरीके से mayawati की सक्रियता के बावजूद भी करीबी जीत दर्ज करने में कामयाब हुई यहां से समाजवादी पार्टी, तो क्या उत्तर प्रदेश की राजनीति में मेनका गांधी और उसके साथ साथ वरुण गांधी का राजनीतिक भविष्य अब अंधकार में चला गया है, क्योंकि 2019 के लोकसभा चुनाव की बात करें तो मेनका गांधी को महज 15,000 वोटों से जीत हासिल हुई थी, जबकि पीलीभीत लोकसभा सीट से तो वरुण गांधी को भारतीय जनता पार्टी ने चुनाव लड़वाना ही उचित नहीं समझा। इससे आगे बढ़ने की कोशिश करें तो अखिलेश यादव ने जिस तरीके से जमीनी हकीकत के मुद्दों को उठाने का प्रयास किया कि राम मंदिर और तमाम हिंदुत्व के मुद्दे जिस तरीके से बीजेपी की तरफ से उनके एजेंडे में शामिल थे, उनको पूरा करने के बाद भी उत्तर प्रदेश के लोगों के दिलों के बीच जगह बनाने में बीजेपी यहां पर नाकाम नजर आई। क्या राम मंदिर के निर्माण के बाद भी अयोध्या के लोगों के दिलों में जगह बनाने के लिए पर्याप्त यहां पर तैयारियां भारतीय जनता पार्टी नहीं कर पाई और उत्तर प्रदेश के मजबूत किले को जो भारतीय जनता पार्टी दो तक का विजन लेकर के चल रही है, उसमें 2024 में ही यहां पर ढह जाने के बाद उस किले को दोबारा से किस तरीके से तैयार करती नजर आएगी? क्योंकि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की बात करें या भारतीय जनता पार्टी के तमाम संगठन के दिग्गज नेताओं की, पूरी जान झोंक देने के बावजूद भी उत्तर प्रदेश में पचास फ़ीसदी सीटों पर यहाँ पर हार का सामना करना पड़ा और ये हार कहीं ना कहीं आगे आने वाले वक्त में काफी चुभती हुई नजर आ सकती है, क्योंकि यदि उत्तर प्रदेश से परिवर्तन की लहर चली तो देश भर में बीजेपी संगठन का सफाया कर सकती है। इसके साथ साथ बात करें तो समाजवादी पार्टी की इस मजबूती का एक प्रमुख आधार यह रहा कि परिवार के पांच सदस्य चुनाव लड़ते हुए नजर आए। डिंपल यादव मैनपुरी से जबरदस्त जीत हासिल करके संसद पहुंची तो कन्नौज लोकसभा सीट से अखिलेश यादव ने डंका बजाते हुए यह साबित कर दिया कि अब देश की सबसे बड़ी पंचायत में वो आवाज उसी तरीके से गूंजती रहेगी जो पिछले वक्त में लगातार दलितों, पिछड़ों और इसके साथ साथ बात करें तो अल्पसंख्यकों की आवाज को उठाती रही है। पीडीए का नारा देने के बाद अखिलेश यादव ने जो ऊर्जा का संचार उत्तर प्रदेश की जनता के बीच किया, वो वाकई समाजवादी पार्टी के लिए एक ऐसा पैंतरा था जिसका आधार बनाते हुए यहां पर इंडिया अलायंस ने उत्तर प्रदेश में बीजेपी का सुपड़ा साफ कर दिया और उत्तर प्रदेश का राजनीतिक किला ढहाने का मतलब यह है कि देश की सत्ता की ओर इंडिया गठबंधन आगे बढ़ चला है। ऐसे में यादव परिवार की एकजुटता की बात करें तो महज एक ऐसा सदस्य अब उनसे छूटा है जो राजनीतिक तौर पर सक्रिय तो है, लेकिन राजनीतिक सियासी आधार ढूंढने की अभी तलाश में जारी है। अपर्णा यादव की बात हम कर रहे हैं। अपर्णा यादव 2017 में जब शिवपाल यादव ने प्रगतिशील समाजवादी पार्टी बनाई थी, उस दौरान एक सक्रिय कार्यकर्ता और राजनेत्री के तौर पर अपनी पहचान बनाती हुई नजर आ रही थी। शिवपाल यादव के साथ अपर्णा यादव की बॉन्डिंग काफी अच्छी देखी जाती है और पारिवारिक रिश्ते भी काफी मधुर हैं। डिंपल यादव को मैनपुरी सीट से जब लोकसभा चुनाव में जीत मिली तो उस दौरान यहां अपर्णा यादव ने अपना पूर्ण समर्थन और कहीं ना कहीं शुभकामनाएं देने की भी बात कही थी। इसके साथ साथ शिवपाल यादव ने लगातार ये कोशिशें की है कि यदि परिवार एकजुट हो जाता है तो ये सियासी आधार पर देखा जाए तो उत्तर प्रदेश में काफी कारगर साबित हो सकता है। ऐसे में इन तमाम पहलुओं पर चर्चाएं और बैठकें जारी हैं। उत्तर प्रदेश में लगातार समीक्षा बैठकें हो रही हैं। एक तरफ समाजवादी पार्टी जीत का जश्न मनाने में यहां पर मशगूल है तो दूसरी तरफ भारतीय जनता पार्टी उन तमाम चुनिंदा चेहरों को लेकर के यहां पर चर्चा कर रही है कि आखिरकार इन तमाम लोगों की वजह से किस तरीके से संगठन को यहां पर करारी हार का सामना करना पड़ा और क्या 2027 में ये किला और भी कमजोर तो नहीं हो जाएगा। फिलहाल परिस्थितियां देखी जाए तो बीजेपी के लिए हालात काफी नाजुक है उत्तर प्रदेश में और 2027 का विधानसभा चुनाव का किला ढहता हुआ नजर आ रहा है। फिलहाल इस खास कार्यक्रम में इतना ही। देश दुनिया की तमाम बड़ी खबरों के लिए आप देखते रहिए SPN9news।